सीरीज का सबसे नवीन हथियार ये हमारे अमेठी में बनाया जाए। ये मोदी है, अब मेड इन अमेठी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं बड़ी बहस, मैं हूँ आपके साथ आलोक। यूपी और देश की सियासत के लिहाज से रविवार का दिन काफी अहम रहा। रविवार को पीएम मोदी ने राहुल गांधी के संसदीय क्षेत्र अमेठी में हुंकार भरकर मिशन 2019 का आगाज कर दिया। पीएम मोदी ने कोरबा में रूस के सहयोग से बनने वाले AK two zero three rifle plant का शिलान्यास किया। इसके बाद कांग्रेस और गांधी परिवार पर जमकर प्रहार किया। यह पहला मौका था जब कोई गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री अमेठी पहुँचा हो। पीएम मोदी ने गांधी परिवार का नाम तो नहीं लिया, लेकिन वंशवाद और विरासत की राजनीति पर जमकर तंज कसा। पीएम मोदी ने कहा, अमेठी को लोग अब एक परिवार नहीं बल्कि AK two zero three rifle के लिए जानेंगे। उन्होंने कहा, जो काम 9 साल पहले हो जाना चाहिए था वो अब हो रहा है। पीएम मोदी ने कहा, कांग्रेस और राहुल गांधी को ना तो अमेठी की फिक्र है और ना ही देश की। पीएम के हमले का जवाब खुद राहुल गांधी ने दिया। राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री पर झूठ बोलने का आरोप लगाया। राहुल गांधी ने ट्वीट किया कि अमेठी की ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का शिलान्यास 2010 में उन्होंने खुद किया। पिछले कई सालों से वहाँ छोटे हथियारों का उत्पादन का काम भी चल रहा है। बहरहाल चुनाव करीब है, आरोप प्रत्यारोप का दौर अभी और तेज होगा, लेकिन बीजेपी की कोशिश है कि कांग्रेस को उसके किले में घुसकर मात दी जाए।
राइफलों की सीरीज का सबसे नवीन हथियार ये हमारे अमेठी में बनाया जाए। ये मोदी है, अब मेड इन अमेठी।
तो राहुल गांधी के आरोप के जवाब में केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी 2010 में एक अखबार में छपी न्यूज रिपोर्ट को शेयर किया। इस रिपोर्ट में क्या कहा गया है जरा आपको भी दिखाते हैं।
तो पीएम मोदी के अमेठी दौरे के बाद कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने ट्वीट कर पीएम पर झूठ बोलने का आरोप लगाया। तो दूसरी तरफ 2014 लोकसभा चुनाव में अमेठी में राहुल को टक्कर देने वाली केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने कांग्रेस अध्यक्ष पर पलटवार किया। राहुल गांधी ने ट्वीट कर कहा कि अमेठी में ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का उद्घाटन वो 2010 में ही कर चुके हैं और वहां पिछले कई सालों से छोटे हथियारों का उत्पादन भी चल रहा है। वहीं थोड़ी ही देर बाद स्मृति ईरानी ने भी पलटवार किया और ईरानी ने 2010 की दो रिपोर्ट को शेयर करते हुए राहुल के दावे पर सवाल उठाए कि अगर कोरबा में 2010 में आपने शिलान्यास किया तो 2007 में ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के संबंध में जो भी कुछ हुआ उस पे आप प्रकाश डालेंगे क्या। स्मृति ने एक ट्वीट में रायबरेली में कांग्रेस नेता सतीश शर्मा द्वारा शिलान्यास किए गए नेशनल पेट्रोलियम टेक्निकल स्कूल के आधारशिला की तस्वीर को भी शेयर किया और उस पर भी कांग्रेस से जवाब मांगा। उस तस्वीर को जो शेयर किया है उसकी शिलापट पर साफ तौर पर लिखा, जिस पर उन्नीस सौ छियानवे में टेक्निकल स्कूल की आधारशिला की बात कही गई है, लेकिन स्कूल के नाम पर सिर्फ एक छोटी सी दीवार है और इतनी छोटी कि उस पर सिर्फ शिलापट ही आ पाए। बता दें कि रायबरेली सोनिया गांधी का संसदीय क्षेत्र है। तो कांग्रेस के गढ़ में मोदी की हुंकार। और आज हमारे साथ तमाम सारे मेहमान हैं बात करने के लिए बड़ी बहस में। सबसे पहले आए हुए मेहमानों से अपने दर्शकों का तारुफ कराएंगे। बीजेपी प्रवक्ता के के शुक्ला जी हमारे साथ हैं। के के जी नमस्कार, स्वागत करूंगा आपका। संघ विचारक अशोक सिन्हा जी भी हमारे साथ हैं। अशोक जी नमस्कार, स्वागत है आपका। और कांग्रेस प्रवक्ता रफत फातिमा जी भी हमारे साथ हैं। रफत जी नमस्कार, स्वागत है आपका। और कुछ और भी मेहमान हमारे साथ जुड़ेंगे, लेकिन सवालों और जवाबों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। मैं चूंकि ये पहली बार ऐसा पहला मौका है जब किसी कोई गैर कांग्रेसी पीएम गया और कांग्रेस के गढ़ में, और सवाल तमाम सारे आए क्योंकि अमेठी को लेकर के जिस उत्तर प्रदेश में अमेठी को परिवारवाद की बात करें, बात करें एक ही पार्टी को जिस तरीके से पेटेंट करा लिया था, लेकिन अब कोई गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री जाता है और अमेठी को लेकर के बात करता है। तमाम सारे सवाल हैं जो, लेकिन पहला सवाल मैं रफत जी से, रफत जी, जब अब अमेठी की तस्वीर कहीं ना कहीं बदलेगी और हालांकि चुनाव करीब है, विपक्ष भी बार-बार कह रहा है कि हाँ चुनाव को लेकर के ये दौरा हो सकता है, लेकिन चुनौती कहीं ना कहीं ये बड़ी है, आप लोग मान रहे हैं कि नहीं?
देखिए, हम इसको चुनौती नहीं मान रहे हैं, ये इनकी बौखलाहट है जो हर जगह जा जा के इस तरीके के बयानबाजियाँ और झूठी बयानबाजियाँ कर रहे हैं।
हम्म जी। हम्म
अमेठी हमारा सिर्फ संसदीय क्षेत्र नहीं है, हमारे शीर्ष नेतृत्व का सिर्फ संसदीय क्षेत्र नहीं है, वो हमारा गौरव है, वो एक परिवार की तरह है।
हम्म जी। जी।
जिस तरीके से राहुल जी और प्रियंका जी को वहाँ की जनता जो है प्यार करती है, वो अपने बच्चों की तरह समझती है।
जी।
तो वहाँ पे हम
इसी परिवारवाद की तो बात की, परिवार नहीं बल्कि परिवारवाद की बात करिए रफत जी।
वो नहीं, वहाँ पे जनता जिस तरीके से उनसे प्यार करती है वो शायद मोदी जी समझ भी नहीं सकते, क्योंकि इनको कहीं ना कहीं कांग्रेस के इनकी नींदें उड़ी हैं लगातार।
हाँ। जी। जी।
ये कांग्रेस कांग्रेस कांग्रेस, इनके पूरे बीजेपी में जिस तरीके की बौखलाहट नजर आ रही है, ये कांग्रेस को लेके बहुत परेशान है।
जी। जी। जी।
तो ये वहाँ जाके जिस तरीके से प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, नहीं बिल्कुल परेशानी है आपको।
नहीं, परेशानी कैसी हो सकती है जब उन्होंने कहा कि अमेठी का पूरी तरीके से इतिहास बदलेगा और एक ऐतिहासिक फैसला लिया है, ऐतिहासिक फैसला लिया है वो जो कि आपके कार्यकाल में कितना पेटेंट करा लिया था और वो चीजें नहीं हुई, सामने नहीं आई।
आप आपसे आ, पूरे नहीं आलोक जी, पिछला आप पूरा अगर वहाँ का देखिए जो हम लोग ने काम करे हैं, तो मेरे पास पूरा लिखित में है।
हाँ। जी हाँ। जी।
ऐसे हम
कोई पांच बड़े काम बता दीजिए हमारे दर्शकों को, जरा जानना चाहेंगे।
क्यों वहाँ डेयरी उत्पादन आप देख लीजिए, वहाँ की पायलट ट्रेनिंग देख लीजिए जो राजीव गांधी जी के नाम से है, और वहाँ पर जो है आप जो है क्या नाम है कृषि व्यवस्था देख लीजिए, वहाँ राजमार्ग देख लीजिए, बहुत सारे ऐसे काम है।
हाँ। जी। जी। जी।
लेकिन क्योंकि तीस साल से हमारी सरकार वहाँ है ही नहीं,
जी। चलिए, युवाओं को देख लिया, ये प्रधानमंत्री ने भी कहा, युवाओं को देखा, बेरोजगारों को देखा, सबको देखा, लेकिन सेना की कहीं ना कहीं अनदेखी की गई है।
तीस साल।
के के शुक्ला जी से इस सवाल का जवाब लूंगा, जिसको देश के प्रधानमंत्री ने जिसकी चीज की जरूरत समझी, जो कांग्रेस ने आज तक नहीं समझी।
देखिए, आपने अभी अपने इंट्रो में कहा कि कांग्रेस का गढ़ अमेठी, इस गढ़ को हम 2000 1977 में भी भेज चुके हैं और भारतीय जनसंघ के प्रत्याशी थे जनता पार्टी की टिकट से श्री रविंद्र सिंह जी चुनाव जीते थे और बहुत बड़ी मार्जिन में जीते थे और संजय गांधी जी जो युवराज थे वो हारे थे।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
पिछले चुनाव में श्रीमती स्मृति ईरानी को बहुत लास्ट स्टेज में वहाँ पर प्रत्याशी बनाकर भेजा गया।
हम्म।
अगर शुरू से ही ये भेज दिया गया होता, कुछ कारणों से न जा डिसीजन हो पाया, तो शायद वहाँ की स्थिति ही बदल चुकी होती।
जी।
जहाँ तक अभी हमारी फातिमा जी कह रही थी कि वहाँ की जनता को हम अपना बच्चा समझते हैं और वो या वो उनको अपना बच्चा समझते हैं और परिवार समझते हैं।
जी। जी।
परिवार अगर समझते होते तो परिवार के विकास की, उस क्षेत्र के जनता, उस क्षेत्र के विकास की, जहाँ के एक परिवार का जो लगातार शासन में रहा उस क्षेत्र का विकास न होना।
जी। जी।
मैं अमेठी कई बार गया हूँ कई कामों से, आज भी वहाँ पर कच्ची सड़कें थीं।
जी। मुझे के के जी एक सवाल का आप जवाब दिया, आपने कहा कि आप लोग अमेठी गए थे, लेकिन एक सवाल का जवाब कि जब राहुल गांधी के संसदीय क्षेत्र अमेठी में हुंकार भरकर मिशन 2019 का आप लोगों ने आगाज किया और 2010 की ऑर्डिनेंस फैक्ट्री की जिसकी बात कर रहे हैं आप लोग, 2010 में राहुल गांधी ने कहा वो पहले कर चुके हो, छोटे-छोटे हथियार वहां पर बन रहे हैं। सीधा सा सवाल है, कट टू कट सवाल का कट टू कट जवाब। जब 2010 से काम चल रहा था, जैसे कि राहुल गांधी कह रहे हैं, तो फिर बीजेपी फिर क्या करने गई थी? फीता काटने गई थी, क्रेडिट लेने गई थी, माइलेज लेने गई थी?
देखिए,
हाँ
आपने भी ये कहा कि वहाँ छोटे छोटे काम चल रहे थे।
जी जी जी, इसी सवाल का जवाब तो बस मुझे चाहिए।
हाँ छोटे छोटे काम और एक बड़ा काम, यानी जिससे उस क्षेत्र की परिचय होने वाला है।
जी। हम्म। हम्म।
अभी तक केवल अमेठी क्यों जानी जाती है? क्योंकि वो एक परिवार की विरासत रही है।
हम्म।
राजीव गांधी रहे हों या ये रहे हों कि और लोग भी लड़े वहाँ से, लेकिन अब वो जानी जाएगी, जैसा मोदी जी ने भी कहा कि वहाँ पर ए के ट्वेंटी फाइव शायद वहाँ पर बर, की बड़ी फैक्ट्री लग रही है।
जी। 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 जी।
जब बड़ी फैक्ट्री लगेगी तो क्षेत्रीय लोगों को रोजगार भी उपलब्ध होंगे।
जी।
अभी इन्होंने इसमें कोई दो राय नहीं, जब राजीव गांधी जी वहाँ प्रधानमंत्री थे तो वहाँ से बहुत से पूंजीपतियों, बहुत से कंपनी वालों को वहाँ पर कारखाने वो अपने अपने ऑफिस और वो लगाए, लेकिन वो चले नहीं, क्योंकि वहाँ पर जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं थी वो भी दबाव में लगा दिए गए, और जिस चीज़ की ज़रूरत थी, साइकिल, आपको मालूम होगा साइकिल बनाने का कारखाना लगाने के लिए ज़मीन ली गई थी किसानों की सस्ते दर में, बाद में वो भी उन्हीं के परिवार में ट्रांसफर करा दी गई।
हम्म। जी। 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 जी चलिए अशोक जी हमारे साथ हैं। अशोक जी, पहली बार कुछ ऐसी तस्वीर नजर आई जब कोई गैर कांग्रेसी गया प्रधानमंत्री और पूरी तरीके से परिवारवाद पर भी बात की और तमाम सारी चीजों का तो जिक्र किया, लेकिन सेना को लेकर के हित की बात की और साफ तौर पर कहा कि पहले की सरकारों ने कहीं ना कहीं अनदेखी की, लेकिन अब जो चीजें सामने आ रही हैं वो कहीं ना कहीं आने वाले समय के लिए, खास करके अगर हम आतंकवाद की बात करें, नक्सलवाद से निपटने के लिए भी कहीं ना कहीं एक सहायक होंगी ये चीजें।
देखिए, प्रधानमंत्री ने जब ये बात कही और वो अमेठी आए तो मुझे स्वयं स्मरण हो आया कि काशी मेरा, बनारस मेरा घर है और लखनऊ में मैं बयासी में आ गया था।
हम्म।
कम से कम 2000 बार बाई रोड में अमेठी, चाहे प्रतापगढ़ के रास्ते से जाना हो चाहे सुल्तानपुर के रास्ते से जाना हो, अमेठी होकर जाना पड़ता।
हम्म हम्म।
तो एक एक चीज़ को मैं देखता था और क्रमिक विकास कैसे हुआ वहाँ का, ये इस पर मेरी पूरी नज़र थी। मैंने ये देखा कि अमेठी जो एक वीआईपी कंस्टिट्यूएंसी है, जितनी तेजी से उसका विकास होना चाहिए था, वो विकास संस्कृति वहां डेवलप नहीं हुई। देखिए, आज लड़ाई किस बात की है? आज लड़ाई प्रोफेशनल जलसी की है, राजनीति है की बात है, दोनों रा, दल राजनीतिक है और चुनाव आ गया है, तो अब निश्चित रूप से प्रोफेशनल जलसी होती है कि साहब हम विकास करेंगे क्या आप विकास करेंगे।
जी।
परंतु मैं स्पष्ट बता रहा हूं आपसे, मैं एक जगदीशपुर वहां बस स्टेशन है, सन बयासी में जो हालत देखा था मैंने, और वह लगातार मैं उसको, मैंने देखा जरा सा भी परिवर्तन नहीं हुआ वहां पे, उस बस स्टेशन पे।
जी।
यानी बाजार वैसे ही, बाजार जगदीशपुर का वैसे ही बाजार बिल्कुल एफहजार्ड वे में सड़कों पर ही सारी दुकानें लगना और गाड़ी पास होना मुश्किल होना, एक विकास होता है, विकास की संस्कृति होती है। मैं समझता हूं कि प्रधानमंत्री जी ने जो अभी बात कही है, विश्व स्तर पर आ, अब ये जो क्लासिको बन रहा है राइफल वहां पे दो, 2003, तो इससे क्या होगा कि ये केवल भारत के लिए ही नहीं बन रहा है, ये बांग्लादेश भी मांगेगा, ये श्रीलंका भी मांगेगा, ये तमाम दुनिया में ये चीज बिकेगी।
जी। ए के टू ज़ीरो थ्री, जी। हम्म। जी, और उसका आगाज भी हो चुका है।
और
रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने भी अपना संदेश दिया। रफत जी, जिस विकास को लेकर के अशोक जी बात कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आप लोगों का भी विकास दिख रहा है, लेकिन आप लोगों का ट्विटर पर ज्यादा दिख रहा है। लेकिन अमेठी की जनता ट्विटर पर थोड़ी ना जाएगी हर चीज के लिए, वो तो देखेगी ना कि हमारे प्रत्याशी जा रहे हैं कि नहीं, मान रहे हैं कि नहीं।
आलोक जी बिल्कुल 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 हाँ, हमारे बिल्कुल ये आपका सही कहना है। ट्विटर और सोशल मीडिया से और ब्रांडिंग और एडवर्टाइजमेंट से सरकारें नहीं चलती हैं।
हाँ जी।
पाँच साल से इनकी सरकार थी, कितना विकास अमेठी में नहीं कर दी, जबकि सरकार किसकी है?
जी।
दोनों राज्य में और जो है केंद्र में दोनों बीजेपी। क्या उसको बदले, अभी जैसे कि जेलेसी, और हम तो साफ कहेंगे जेलेसी, बदले की भावना से ये सरकार चल रही है।
हम्म। जी।
क्यों नहीं अभी तक उसके अमेठी और रायबरेली के विकास की सोची? हमारी सरकार तीस साल से नहीं है, तो किसकी जिम्मेदारी है?
हम्म।
ये स्टेट की जिम्मेदारी होती है कि हर यूपी हो चाहे कोई भी यूपी का कोई भी जगह है, आपको उसको संभालना चाहिए, चाहे राजमार्ग हो।
जी। लेकिन जिस ज़िम्मेदारी की आप बात कर रही हैं वो सांसदों के दौरे को लेकर भी समझा जा सकता है, इस बात को भी जनता समझ सकती है।
हम लोग ने अपनी जिम्मेदारियां पूरी तरीके से वहां जिम्मेदारियां हमारी।
चलिए, मैं यहां पर कोई अब राजनीति नहीं करूंगा। वरिष्ठ पत्रकार रंजीव जी हमारे साथ हैं। रंजीव जी, जिस विकास को लेकर के हम बात करें, लेकिन उससे पहले हम आपका स्वागत करना चाहेंगे। आपने राजनीतिक दलों की बात सुनी, लेकिन अमेठी में प्रधानमंत्री जाते हैं, ये वाकई में कहीं ना कहीं पहली बार होती है कि परिवारवाद को लेकर के बात करते हैं, सेना को लेकर के बात करते हैं, और पिछली सरकारों को लेकर के जो अनदेखी की गई है, लेकिन अगर अब उसकी बात अगर करते हैं, वो कुछ अत्याधुनिक हथियारों की बात करते हैं, रूसी राष्ट्रपति का संदेश मंच पर पढ़ा जाता है, तो इसमें विपक्ष को क्यों आपत्ति है सर?
देखिए, आपत्ति किसी को नहीं आनी चाहिए आलोक जी, लेकिन एक चीज़ बहुत मोटी सी समझ लीजिए कि हाँ ठीक है, मैं उसी पर आ रहा हूँ, लेकिन मैं एक चीज़ बहुत साफ कर दूँ कि किसी को कोई भ्रम में नहीं रहना चाहिए कि अमेठी जो है वो कोई विकास की लड़ाई का प्रतीक है।
हाँ। नहीं, राहुल गांधी, सब राहुल गांधी ने कहा कि ना प्रधानमंत्री झूठ बोल रहे हैं। हाँ जी जी।
अमेठी एक राजनीतिक लड़ाई है और बहुत प्रतीकात्मक सीट है। कांग्रेस सिर्फ दो बार गंवाई है इसको, सतहत्तर और अंठानवे में, जहाँ तक मेरी याद जाती है।
हम्म।
और भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत ज़रूरी है कि उस सीट पर वो जीत हासिल करे, क्योंकि उसके, उसका राजनीतिक संदेश बहुत महत्वपूर्ण जाएगा। देखिए, जहाँ तक विकास की बात है तो विकास तो तब माना जाएगा ना जब तत्कालीन जितनी राज्य सरकारें रही, दस साल कांग्रेस की सरकार थी।
हम्म हम्म।
मैं अभी अशोक जी की बात सुन रहा था, काफ़ी हद तक सही है, अमेठी में सड़कों का विकास नहीं हुआ, बस अड्डी की वही स्थिति रही। तब मुझे याद है 2004 से 9 तक ये आरोप कांग्रेस लगाती थी कि चूँकि राज्य में उनकी सरकार नहीं, इसलिए विकास नहीं हुआ। सवाल है कि विकास में तो सबको शामिल होना पड़ेगा ना। आज प्रधानमंत्री जी ने पाँच हज़ार करोड़ रुपए की कल योजनाओं का शिलान्यास किया। मैं कांग्रेस की प्रवक्ता से सहमत हूँ, ये 2014 की शुरुआत में हो जाता तो और अच्छा होता, अभी तक विकास हो गया होता। कहने का मतलब है कि विकास में किसी ने ईमानदारी नहीं निभाई। अमेठी एक राजनीतिक क्षेत्र है जिसके बहुत प्रतीकात्मक मायने, इसलिए सबको लगता है कि अमेठी में जीत हासिल कर लो तो हमारी दूर तक हमारा जय जयकार होगा।
जी।
इतनी सी लड़ाई है, कोई विकास की लड़ाई नहीं है अमेठी में। ये किसी भ्रम में न रहे। अगर विकास होना होता है ईमानदारी से तो सरकारों के लिए विकास करना बहुत आसान होता है। या राज्य की सरकारों ने अमेठी पर ध्यान नहीं दिया क्योंकि सियासी राजनीतिक प्रतिद्वंदिता थी, केंद्र की सरकारों ने इसलिए नहीं किया क्योंकि राज्य में उनकी सरकार नहीं थी।
जी।
इसलिए अमेठी इसके लिए अभिशप्त रहा है और अभी भी राजनीति हो रही है, मतलब विकास का मुलम्मा है और राजनीति हो रही है।
बिल्कुल, इस राजनीतिक प्रतिद्वंदिता के चलते अमेठी और अमेठी वासी, अमेठी की जनता विकास की बाट जोती रह गई। लेकिन केके जी, सवाल का यही है मेरा सवाल आपसे कि अमेठी की जनता को लेकर के नेता कहते हैं विकास की गंगा बहा दी, जनता कह रही है विकास कोई गंगा में बहा दिया, सच किसे माना जाए?
देखिए, सत्य तो वहाँ पर जाकर आप अपने कैमरामैन को भेजिए, वो देखावेगा कि 2014 के बाद से वहाँ क्या क्या विकास हुआ है, सड़कों का कितना निर्माण हुआ है, ये भी आपको वहाँ देखने की ज़रूरत।
जी। हम्म। हम्म।
मैं जहाँ तक रफत जी कह रही थी कि 2014 में विकास क्यों न करके अब क्यों किया जा रहा है, अगर पाँच साल में हो जाता तो शायद वहाँ विकसित हो चुका होता। मतलब खुद ही अपना प्रश्न कर रही हैं, खुद उनका जवाब यही है कि आखिर इतने साल वहाँ पर आपके लोग रहे, एक परिवार देखिए
नहीं शुक्ला जी, मैंने ये नहीं कहा, हमने कहा लगातार विकास होना चाहिए। पाँच साल में आप क्या कर रहे थे, अचानक चुनाव आते आपको सब याद आ रहा है।
रफत जी देखिए मैं जो कह रहा हूँ पहले सुन लीजिए, उसके बाद जवाब दीजिए।
जी।
मैंने बड़े धैर्य से आपको सुना है। रफत जी, अगर इतने साल से आपने अमेठी की चिंता कर ली होती, आप उसको अपने प्रजा न समझ रही होती वहाँ की जनता को, और उसको मान रही होती कि ये आने वाले चुनाव में हमारी जनता जनार्दन है, तो आप वहाँ विकास किए होती। लेकिन आप तो मान रही थी मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, हमको तो यहाँ से जीतना ही जीतना है। अब भारतीय जनता पार्टी कोई पहले केवल अमेठी नहीं, पूरे हिंदुस्तान में विकास की गंगा बहा रही है। सब जगह विकास हो रहा है, चाहे विरोधी दल के संसदीय क्षेत्र हो, चाहे भारतीय जनता पार्टी के लोगों को, यहाँ तक कि
केके जी, अगर इसी तरीके से विकास की गंगा बहाते रहे तो मुझे लगता है वो दिन दूर नहीं जब जैसे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल कहा कि लोग उदाहरण देते थे made in China, made in Kannauj, तो अब लगता है कि अगला अगला बीजेपी सांसद भी मेड इन बीजेपी ही होगा, लग रहा है वो दिन दूर नहीं है।
वैसे पर मैं आ रहा था। देखिए, मैं मेड इन बीजेपी नहीं होगा, लेकिन मैं आपको बता दूँ, जो लोग ये कह रहे थे कि एक मशीन है जिसमें आलू डालेंगे सोना निकलेगा, वो मशीन उनको अब तक अमेठी में लगा देना चाहिए था, जिससे वहाँ की भुखमरी खत्म हो जाती, गरीबी खत्म।
हाँ जी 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 जी।
जो आदमी इतना ज्यादा अन्वेषण किए हुए हो कि वो सोना डाल, आलू डालो सोना निकाल लेंगे, उस मशीन को तो अब तक वहाँ फिट हो जाना चाहिए, लेकिन नहीं फिट की गई। जिनको ये मालूम है कि नींबू की शिकंजी से कोका कोला बन जाता है, अरे भैया आप नींबू की शिकंजी की फैक्ट्री लगा दिए होते वहाँ तो लोग कोका कोला पीने लगते हैं, अमेरिका से क्यों मंगाया जाता।
चलिए, ये सवाल है जो वाकई में कहीं ना कहीं जितने सालों से जिसने राज करा, तो ये सवाल तो जवाब देना बनता ही है रफत जी।
आलोक जी, इसका जवाब हम देंगे ही।
हाँ जी।
इनसे पूछिए कि पाँच साल में इनका क्रिएटिव काम एक बता दें, सिर्फ एक, एक इंस्टीट्यूशन का नाम बता दें, एक हॉस्पिटल का नाम बता दें, कोई भी एक चीज़ बता दें।
के के जी, आ, आपके लिए सवाल देखिए, अब कोई नहीं, देखिए कांग्रेस का बीजेपी के लिए सवाल जिस विकास को लेकर के बात चल रही है।
हम अमेठी के अभी बता रहे हैं, दस नाम बता देंगे हम आपके सामने, आपके चैनल के माध्यम से। आपने सिर्फ फीता काटा
मैंने,
जी
दूसरों के उपलब्धियों पर।
मैं, मैं, मैं रफत जी को कहना चाहूँगा, संभवतः ये टीवी चैनल देखती हैं, क्योंकि एक बहस में इन्होंने हमसे कहा आप वही बोल रहे हैं जो आपके राष्ट्रीय प्रवक्ता ने वहाँ बोला था, तो ये इन्होंने मोदी जी का भाषण सुना होगा
हाँ। जी। हम्म
शुक्ला जी, हम हम आपको थोड़ा बता दें कि जो हम सिर्फ आपसे सिर्फ इतना पूछ रहे हैं,
कल आज तक में। सुन, रफत जी सुन लीजिए,
जी
क्रिएटिव काम बता दी बस, हम और, और कुछ हम
मैं बता रहा हूँ आपको,
हाँ हाँ जल्दी से,
आपसे
वही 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 मैं
हाँ
पूछ ही नहीं रहे।
बता
ठीक है
हम
रहा हूँ।
ठीक है
किसका भाषण देखते हैं किसका नहीं, ये आप
अरे भाई सुनिए तो,
जी।
नहीं डिसाइड कर रहे हैं, हम बता रहे हैं अपना।
मैं वही बता रहा हूँ। तो मोदी जी ने वहां पे ये कहा था कि आज तक बड़ा तेज चैनल है, आज तक रोज रात में शाम को हल्ला बोलता है। मैं, मैं भी आज ये कहना चाहूंगा, अपनी बात रखना चाहूंगा कि आज तक क्यों नहीं हर गांव में शौचालय बन गए थे, क्यों महिलाओं को खेत में जाना पड़ता था, आज तक क्यों नहीं गांव-गांव तक बिजली पहुंचा दी गई थी।
ग्राउंड रिपोर्ट बताइए शौचालय के क्या हाल है, कितने ओडीएफ हुए हैं।
अरे भाई बता रहा हूं, वो ये बहुत जरूरी काम, बेसिक, जब अगर बेसिक एमिनिटीज
चलिए, लेकिन चलिए रंजीव
नहीं, कोई क्रिएटिव
पूरी हो
जी, रंजीव जी, मैं यहाँ
काम है ही नहीं
चुकी होती
पर किसी राजनीतिक
बीजेपी का।
तो हम और बड़े काम खड़े
पचड़े में नहीं
हम अमेठी का बता
होते,
पड़ूंगा, ना ही मैं यहाँ पर किसी चैनल का
सकते हैं, हम अमेठी का
अगर बेसिक एमिनिटीज
उदाहरण दूंगा।
बता सकते हैं,
पूरी हो चुकी होती तो हम और बड़े काम कर रहे होते,
यहाँ सर रंजीव, रंजीव जी, जिस विकास को
हम अमेठी का बता सकते हैं,
हमें छोटे-छोटे कामों में अपना एनर्जी ना लगानी पड़ती।
लेकर के रंजीव जी, रंजीव जी से एक सवाल, एक पत्रकार, वरिष्ठ पत्रकार से सवाल है।
बल्कि अमेठी नहीं हम पूरे देश का बता सकते हैं।
रंजीव जी, जिस विकास को लेकर के जनता सवाल करना चाह रही है और सत्ता पक्ष सवाल पूछ रहा है, विपक्ष
अरे सेना की जैकेट तक तो आप दे नहीं पाए, राफेल आप खरीद
सेना तो एयर लिफ्टिंग
जवाब दे रहा है,
नहीं पाए
नहीं दे पाए,
क्यों वो विकास
कमीशन लेने के चक्कर
सेना तो एयर लिफ्टिंग नहीं दे
क्यों
में।
पाए, शर्म की बात है बिल्कुल, एयर लिफ्टिंग नहीं कर पाया सेना ने मांगी थी।
आज डिबेट में जरूरत पड़ रहा है वो सवाल पूछने का जवाब? विकास तो वो होना चाहिए जो चहुओर दिखे, जिसकी परिकल्पना जनता ने की है। सर
देखिए, वो आलोक जी बड़ी आदर्श स्थितियों में ऐसा होता है कि चाहूँ और विकास हो और राजनीतिक दल जो है उसका श्रेय न लें, ये तो बड़ी आदर्श स्थितियों में होता है।
जी।
हमारे यहाँ चूँकि लोकतांत्रिक परंपरा है, चुनाव एक बहुत महत्वपूर्ण घटक है उस लोकतंत्र का, और जिसमें एक अहम घटक ये है कि किसने कितना काम किया, उसी पैमाने पर जनता कसती है। ये अलग बात है कि कई बार अलग मुद्दे भी आते हैं चुनाव में, तो जाहिर सी बात है। लेकिन मुझे हमेशा अच्छा लगता है, देखिए अगर विकास पर बहस हो और विकास ही पैमाना हो चुनाव का तो बहुत अच्छी स्थिति हो, और ऐसा तो उत्तर प्रदेश की सारी 80 लोकसभा सीटों पर होना चाहिए कि किसने कितना विकास किया और जनता उसी पैमाने पर राजनीतिक दलों को कसे, इससे ज़्यादा आदर्श स्थिति हो नहीं सकती।
जी।
लेकिन दुर्भाग्य यह है कि ये एक क्षणिक चीज़ होती है। हम लोग इतने साल से इतने चुनाव देख रहे हैं कि विकास एक क्षणिक मुद्दा होता है और वो कुछ दिन तक बहस उसकी चलती है, उसके बाद चुनाव फिर लौट करके जाति धर्म पर जाता है उत्तर प्रदेश में।
जी।
जी।
वरना बड़ी अच्छी स्थिति हो, जैसा आपने कहा।
चलिए, अभी इधर थोड़े दिन गनीमत है कि धर्म और जाति से अभी अभी विकास की बात चल रही है। अशोक जी, ये वाकई में कहीं ना कहीं एक अच्छे संकेत है कि अब थोड़े दिन धर्म जाति से ऊपर उठ करके विकास की बात की जा रही है और प्रधानमंत्री ने भी विकास की बात की है, बुलेट प्रूफ जैकेट को लेकर के बात की है, सेना को लेकर के बात की है, युवाओं की बात की है, बेरोजगारों की बात की है।
अच्छी बात है, ये ये परंपरा बढ़नी चाहिए।
देखिए, विकास एक सेवा कार्य है।
हाँ।
मैं बता दूं आपसे, किसी भी संस्थान का, किसी स्थान का, किसी जिले का या किसी क्षेत्र का जब आप विकास करने चलेंगे तो एक सेवाभावी विकास होता है। सेवा भाव से विकास करना, वहाँ के शिक्षा संस्थाओं को ठीक से विकसित करना, इंफ्रास्ट्रक्चर को ठीक से डेवलपमेंट करना, फिर वहाँ एक सांस्कृतिक वातावरण बनता है, एक विकास का की संस्कृति जागरण होती है।
जी।
जब ये होता है तब विकास होता है। टोकनिज्म, अगर विकास के मामले में आप टोकनिज्म करेंगे, अब जैसे मैं एक उदाहरण देता हूँ, वहाँ एक जगदीशपुर में एक मालविका स्टील फैक्ट्री खुली।
हम्म।
मुझे याद है उस हमको बड़ी उम्मीद थी कि वो जो फैक्ट्री बैठेगी तो स्टील का बहुत बड़ा उत्पादन होगा और बहुत लोगों को काम मिलेगा। मगर जब हम उसके तह में गए तो मालूम हुआ कि मालविका स्टील के राजीव गांधी के मित्र ने बहुत बड़ा ठेका दूसरी जगह लेने के लिए, उनको खुश करने के लिए, और संजय गांधी को भी उन्होंने अप्रोच किया था कि यहाँ एक फैक्ट्री डाल दी आपको खुश करने के लिए।
हम्म।
उसके आधार पर उन्होंने दूसरे जगह पे और ले लिया, काफी बड़े व्यापार उन्होंने किया। मगर हुआ क्या कि जब उनका काम हो गया तो उन्होंने इस फैक्ट्री में कोई डेवलपमेंट नहीं किया, उत्पादन ही नहीं किया और वो फैक्ट्री बंद हो गई। अब उसकी जमीन बिक गई। अब आप ये समझ लीजिए कि टोकन, टोकनिज्म अगर आप करेंगे विकास में तो ये नहीं होता। जनता का पैसा है और जनता निर्णय करती।
जी।
और मैं रफत जी की इस बात से सहमत हूं कि वहां की जनता को मैंने जो अनुभव किया, वो कांग्रेस को और इनके खानदान को बेटा समझती है, भक्ति भाव से उनको वोट देती है, मगर उसका फल उसे दिया नहीं गया, उसका प्रतिफल नहीं मिला, क्योंकि सेवा भाव नहीं रहा।
जी। जी।
आप पॉलिटिकल टूरिज्म करके आते रहे और झोपड़ियों में जाकर के बाय बाय टाटा करते रहे और जो विकास होना था वो नहीं हुआ।
रफत जी, जवाब देना होगा इतने सालों में जिस विकास की परिकल्पना की नींव रखी गई, अब आप लोगों से जो उम्मीद थी आप लोग उस पर खरे नहीं उतरे हैं।
अशोक, हम अशोक जी से ये पूछना चाह रहे हैं कि आखिर अमेठी के जो इनको अगर इतना पता है तो ये भी पता होगा कि वहाँ पे कितना विकास हुआ है।
हाँ
हाँ,
रफत जी,
एक एक चीज
मैं विकास से इनकार
सब लोग सब बैठ, रफत जी
सुनिए सुनिए,
नहीं कर रहा हूं, मगर
सब कुछ बैठ करके यहाँ पे डिबेट पे
हम एक मिनट, नहीं नहीं
विकास की
डिसाइड नहीं होगा। आप
नहीं नहीं,
हमने कहा
लोग आप लोग वहां पर जाके भी
हाँ हम जमीनी, आलोक जी
टोकनिज्म, विकास
देखिए जरा, देखिए
जमीनी बात कर रहे हैं,
टोकनिज्म विकास है।
आपके आपके सांसद कितनी बार वहां पर गए, कितनी बार गए।
आलोक जी हम जमीनी बात कर रहे हैं, लगातार जाते हैं, लगातार जाते हैं, लगातार।
हाँ जी, जो सांसद नहीं उससे ज्यादा तो स्मृति ईरानी वहां पर जा चुकी है।
स्मृति ईरानी जाती होंगी, लेकिन हमारे क्या राहुल जी और सो, सोनिया जी और प्रियंका जी लगातार जाती है।
हाँ जी
हमारे शीर्ष नेतृत्व लगातार रायबरेली अमेठी से जुड़ा हुआ है और जितना विकास हुआ है लगातार जिस तरीके से कांग्रेस ने सिर्फ अमेठी और रायबरेली को अपना नहीं समझा है, उन्होंने पूरे देश को समझा है।
जी हम्म जी
आज जितना अगर सूचना की क्रांति देख लीजिए तो कांग्रेस की देन है, अगर श्वेत क्रांति देख लीजिए तो कांग्रेस की देन है, अगर टेक्नोलॉजी देख लीजिए तो कांग्रेस की देन है। तो अमेठी रायबरेली को उसको अछूता नहीं रह जाएगा, क्योंकि अब पाँच साल से कुछ नहीं हुआ है तो आप उसको कह सकते हैं कि जो है ये गलत हुआ है, क्योंकि इन लोग की कांग्रेस को कहने की एक नियति बन चुकी है। लगातार आप कांग्रेस पे सवाल जवाब उठा कर रहे हैं तो ये हम नहीं मानते, कांग्रेस नहीं दिया है, लेकिन ये क्योंकि विकास सतत प्रक्रिया है, लगातार चलने वाली प्रक्रिया है।
जी। चलिए, जिस कांग्रेस की नियति की बात की है, सुब हाँ हाँ जी जी हाँ ठीक है, अपनी बात पूरी जी।
आलोक जी एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, देखिए विकास लगातार चलने वाली प्रक्रिया, उसको बदले की भावना से नहीं देखना चाहिए, उसको लगातार आपको करते रहना चाहिए।
जी।
अगर आप यूपी में कोई भी जगह देख लीजिए, जैसे कि गड्ढा मुक्त सड़कें कही गई थी, कहाँ दिख रही है आपको गड्ढा मुक्त सड़कें?
जी।
सिर्फ अमेठी रायबरेली पर राजनीति मत करी जाए, सिर्फ आप यहाँ
कांग्रेस को बहुत सवाल पूछने का शौक है ना, आरोप लगाना, सबूत मांगना, यह भी तो कांग्रेस का ही काम है।
रफत जी से मैं रफत जी
इस पर भी हम सवाल करेंगे जरा कि कांग्रेस किस तरीके से सर्जिकल
क्यों नहीं, विपक्ष में रह के बात करना ही है हमें।
रफत जी एक एक जब।
स्ट्राइक पर सबूत मांग रही कांग्रेस के नेता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अमेठी जाते हैं और कहा कि कांग्रेस और राहुल गांधी को ना तो अमेठी की फिक्र है ना ही देश की। पीएम के हमले का जवाब खुद राहुल गांधी ने दिया। राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री पर झूठ बोलने का आरोप लगाया। राहुल गांधी ने ट्वीट किया कि अमेठी की ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का शिलान्यास 2010 में उन्होंने खुद किया और पिछले कई सालों से वहाँ छोटे हथियारों का उत्पादन चल रहा है। चुनाव करीब है, बहरहाल आरोप प्रत्यारोप का दौर अभी और भी तेज होगा। लेकिन इसी बीच कांग्रेस की बात करें, जिस सर्जिकल स्ट्राइक को लेकर के लगातार पूरे देश में हर तरफ शहादत की बात चल रही है, दूसरी तरफ कांग्रेस के ही कुछ लोग हैं वो सबूत मांग रहे हैं, आरोप लगा रहे हैं। रफत जी, दिग्विजय सिंह साहब देख लीजिए, पी चिदम्बरम साहब देख लीजिए, पूरे के, और कांग्रेस में ही नहीं टीएमसी में भी देख लीजिए, लोग अब सबूत मांग रहे हैं सर्जिकल स्ट्राइक के। आप लोग, आप ही लोग तो कहते थे, साथ देते थे कि विपक्ष पूरी तरीके से साथ है इस हमले में देश के।
आलोक जी, माननीय राहुल गांधी जी के को फॉलो कर रहे हैं, उन्हीं ने शुरू दिन से, फर्स्ट डे से कांग्रेस बिल्कुल साथ खड़ा हुआ है, वो देश के सैनिक के साथ खड़ा है, वो देश के साथ खड़ा है, और यहाँ तक कि जो सरकार की कार्रवाई उसमें भी हम साथ खड़े हैं।
हम्म। जी। जी।
लगातार राहुल जी का यही बयान आया कि ऑपोजिशन पूरा साथ है, क्योंकि हमारा मानना है जब दुश हम एक आलोक जी मेरी बात, हाँ मेरी बात, मेरी बात पूरी खत्म होने दीजिए।
यही तो हम भी कह रहे हैं कि जब साथ में कहा तो फिर फिर सबूत की बात कहां से आ गई? हाँ। जी।
जब हम जानते हैं कि जगह अगर दुश्मन हमारे मुकाबले खड़ा होगा कि हमारे अपने घर में हम जितना लड़ लें, जितना झगड़ लें, लेकिन हम दुश्मन के मुकाबले हम यूनाइट हैं, ये हम लोग का शुरू से संदेश रहा है।
हम्म। जी।
तो हम क्या कौन कह रहा है उसका व्यक्तिगत विचार हमने नहीं, हमने अब
आपने सुना नहीं प्रधानमंत्री ने भी कल क्या कहा? कहा कि आप लोग यहां पर सबूत मांगते हैं और आपके सबूतों को, सबूत को लेकर के, सबूत को लेकर के तालियां बजती हैं पाकिस्तान जैसे मुल्क में।
कौन सबूत मांग रहा है? राहुल जी ने राहुल जी ने सबूत मांगा? आलोक जी, राहुल जी ने, राहुल जी ने सबूत मांगा?
ये, ये कभी समझा है कभी इस देश को?
हाँ सवाल खड़े हुए, राहुल जी ने सबूत मांगा?
हाँ जी। जी।
सवाल खड़े हुए कि जब हमारे सीआरपीएफ जवान जो है एयर लिफ्ट मांग रहे तब सरकार क्यों सो रही थी?
जी।
सवाल ये खड़े होते, सवाल ये खड़े होते कि आरडीएक्स क्यों गया, कैसे गया, ये इंटेलिजेंस की कहीं ना कहीं वो हुई है, चूक हुई है, तो उसके लिए सवाल खड़े होंगे और उसकी जांच का विषय है।
जी। जी। आपने नहीं लग, अगर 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 कांग्रेस, अगर कांग्रेस शायद जो वायुसेना प्रमुख है उनका जवाब सुन लेती तो शायद ये जवाब ना देती और ना ही ये सवाल पूछती, क्योंकि वायुसेना प्रमुख ने साफ तौर पर कहा है कि हम टारगेट हिट करते हैं।
नहीं पीसी जो उससे मतलब नहीं है, जो सवाल खड़े हो रहे वो अपनी जगह है, लेकिन ये सवाल कोई नहीं है क्योंकि हम शुरू दिन से साथ।
सुनिए मेरी बात, उन्होंने कहा हम टारगेट हिट करते हैं, मानव शवों को नहीं गिनते। ये बात कांग्रेस ने नहीं सुनी क्या?
तो कांग्रेस ने इस पे सवाल भी नहीं करा है, कांग्रेस ने इस पे कोई सवाल नहीं करा।
जी। जी।
कांग्रेस का सवाल सिर्फ ये है कि जो है जो हमारे जवानों के साथ ऐसी अगर हुई है चूक तो कैसे हुई है?
हाँ। जी।
सिर्फ़ इस पे सवाल थे या तो हम लोग शुरू दिन से साथ खड़े हुए हैं।
दिग्विजय सिंह के के जी, दिग्विजय सिंह ने बड़ी शालीनता से कहा कि वो सबूत मांगते, कोई सवाल नहीं उठा रहे, लेकिन अब तो इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी हो गई है।
कोई सवाल नहीं माँगता।
ये दिग्विजय सिंह ने कहा है, उन्होंने कहा कि वो सबूत नहीं मांग रहे, सबूत नहीं मांग रहे, लेकिन अब तो इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी हो गई है कि सैटेलाइट से तस्वीरें आ सकती हैं।
आपके खुद के नेताओं के बयान, आप खुद के बीजेपी के
ये कहा है, इस, इसका क्या मतलब है?
आलो आलोक जी एक मिनट।
के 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 जी, के के जी, इस सवाल का जवाब।
देखिए देखिए,
ये, यही विपक्ष साथ देने की बात करता था। हाँ।
विपक्ष साथ देता है बहुत कम समय के लिए। केवल स्टेटमेंट देगा कि हम साथ खड़े हैं।
हम्म।
साथ कैसे खड़ा हुआ जाता है, हम आपको 2000 1971 की घटना याद दिलाना चाहेंगे, जब पाकिस्तान के साथ भारत का और बांग्लादेश का निर्माण की हो गया था। उस समय पंडित अटल बिहारी वाजपेयी जो भारतीय जनसंघ के नेता थे, उन्होंने कहा इस समय कोई दल नहीं, कोई नेता नहीं, सब इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री के साथ खड़े हैं और हम एक देश एक नेता के नेतृत्व में, एक दल में एक नेता एक के नेतृत्व में देश को विजयी देखना चाहते हैं।
हम्म।
बाद में कांग्रेस ने कहा इंदिरा जी ने को उन्होंने दुर्गा कह दिया, तो अटल जी ने उसका खंडन भी नहीं किया, जबकि वो हम लोगों के बैठकों में कहते थे कि हमने दुर्गा नहीं कहा, लेकिन हमारे ऊपर चस्पा किया जा रहा है, इस समय खंडन नहीं किया जाना चाहिए, इसलिए मैं खंडन नहीं कर रहा हूं।
हम्म।
ये होता है समर्थन। ये आज अभी पाकिस्तान और भारत के बीच संबंध तनावपूर्ण है, रोज अटैक हो रहे हैं, सेना जवाब दे रही है और आप अभी तक सवाल पूछने लगे।
जी। जी।
अरे भाई कुछ देर तो आप रुक जाते।
जी बिल्कुल। र, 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 रंजीव जी, हाँ आ रहा हूं मैं, लेकिन पहले रंजीव जी, रंजीव जी, अब देखा जाए कि खाली कांग्रेस नहीं, ममता बनर्जी भी मांग रही है, पी चिदम्बरम साहब अलग कह रहे हैं।
आपके सवालों से पाकिस्तान को आप क्या आत्मबल बढ़ता है, आप पाकिस्तान के साथ खड़े हुए नजर आते हैं, आप विरोधी दल क्या आप विरोधी दल के लोग पाकिस्तान के साथ खड़े हुए नजर आते हैं, उनकी हाँ में हाँ मिलाते हैं और आपके
जी। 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 इन
ये आप बिल्कुल
सबूतों
लोगों को क्या समझा जाए, जो
गलत आरोप लगा
और
लोग, जो
रहे हैं। शुक्ला जी
पत्रकारों के
लोग,
आप गलत आरोप
सबूतों को
जो लोग इस सर्जिकल स्ट्राइक के ऊपर
लगा रहे हैं कि पाकिस्तान के साथ कोई खड़ा
पाकिस्तान दिखाता है
सवाल उठा रहे
नज़र आ रहा है।
अपने टीवी चैनल
हैं, ऐसे लोगों को सर क्या समझा जाए?
नहीं I strongly condemn it.
चलिए मैं आ रहा हूं जरा रंजीव जी से सवाल का पहले जवाब लूंगा। हाँ ठीक है सर, आ रहा हूं रंजीव जी से।
नवजोत सिंह सिद्धू का पाकिस्तान द्वारा समर्थन किया जाता है।
देखिए आलोक जी, देखिए दिक्कत क्या हो गई ना, इस ये जो पूरा प्रकरण हुआ, जो आतंकी ठिकाने को ध्वस्त किया गया, उसके बाद से अगर आप देखें तो भारतीय सेना ने यानी वायुसेना ने तो आज जाकर के कहा अपनी बात।
जी। हाँ।
हमारे दल देश के जो नेता लोग हैं ना, वो वो ज़्यादा बोल रहे थे और वायुसेना ने आज जाकर के बोला।
जी।
कहाँ कंफ्यूजन क्यों क्रिएट हुआ, आप इसको समझिए।
हाँ।
हमने एक बयान देखा एस एस आहलूवालिया जी का, भारतीय जनता पार्टी के नेता, जिसमें उन्होंने ये कहा कि वहाँ कोई किसी को मारने नहीं गए थे, वहाँ सिर्फ उनको डराने के लिए गए थे। ठीक है। अमित शाह जी का बयान आया कि ढाई सौ लोग मारे गए हैं, ये बयान आया। प्रधानमंत्री जी ने ये कहा कि अगर राफेल होता तो और बढ़िया कार्रवाई हो जाती।
हम्म।
कहीं प्रकारांतर में ऐसा तो इससे भी ये ध्वनित होता है ना कि जो कार्रवाई हुई वो हंड्रेड परसेंट नहीं हुई। अब आप कांग्रेस की तरफ देख लीजिए, दिग्विजय सिंह कह रहे हैं हमें सबूत दे दो, तृणमूल से कह रहे हैं सबूत दे दो।
जी।
मेरे कहने का मतलब है कि नेताओं ने इतनी तरीके की बातें की इसमें कि ये गड्ढमड हो गया और उसके बाद अंततः आज वायुसेना को आकर के ये कहना पड़ा कि साहब हम निशाने पर वार करते हैं, हम कोई गिनती नहीं गिनते हैं।
पीडीपी अलग सबूत मांग रही है।
मुश्किल ये है कि आप एक सैन्य कार्रवाई थी, हमने शुरुआत कहाँ देखी थी, प्रधानमंत्री जी ने कहा कि सेना को कह दिया गया है, तो साहब सेना तक सीमित रहने देना चाहिए था।
जी।
हमने ये देखा कि मंचों से भाषण में इसका जिक्र होने लगा, पक्ष विपक्ष सारे लोग करने लगे इसका, तो इसकी वजह से ये स्थिति पैदा होती है।
जी।
और मुझे लगता है कि ऐसी स्थितियां पैदा करने से देश की स्थिति विदेश में बाहर के लोगों की नज़र में खराब होती है। उनको लगता है कि ये बहुत बहुत इम, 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 इम,
और जी, और अशोक जी उस चीज का प्रधानमंत्री ने भी जिक्र किया कि पाकिस्तान में तालियां बजती हैं, उसके बावजूद भी विपक्ष देखिए अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है।
हम इमेच्योर
देखिए, ये बात सच
हाँ जी।
डेमोक्रेसी की तरह दिखते हैं।
है कि कई पाकिस्तान और कई कश्मीर हमारे भारत के अंदर हैं, और उस ये क्या है, उसका परिणाम क्या हो रहा है कि हम बाहरी लड़ाई तो लड़ रहे हैं, जितनी सख्ती अंदर होनी चाहिए, ये शायद बहुत दिनों से तुष्टिकरण की नीति अपना करके और बहुत सारी बातें करके मुझे लगता है कि सब देशभक्ति की जो भावना भरी जानी चाहिए थी देश की जनता, देश की जनता एक है मगर ये राजनीतिक दल नहीं एक है। जरा ये देखिए, और राजनीतिक दलों से देश की जनता की दूरी कितनी बढ़ गई है कि 21 राजनीतिक दल इकट्ठे मिलकर के जो बात कहते हैं वो पाकिस्तान के संसद में बात कही जाती है। लोगों की बातों का वहां, यहाँ के पत्रकारों में बहुत से ऐसे लोग हैं जो वहां का साथ देते हैं और कुछ लोग तो वहां गए भी और बाकायदे गले मिले। तो ये आप देख लीजिए कि जो एकता की भावना है भारत की जनता में कूट कूट के भरी है, परंतु जो उसका नेतृत्व करने वाले लोग हैं वो इस बात को नहीं समझ रहे हैं कि हमें क्या बोलना चाहिए, क्या करना चाहिए और कब बोलना चाहिए और कब कहना चाहिए।
जी।
आज आवश्यकता इस बात की है कि देश पूरा एक हो, एक हो और पूरा आक्रमण करें मिलकर के।
जी। रफत जी मुझे, मुझे लगता है अब इस चीज की जरूरत को समझ रही है और सवाल का जवाब देंगी। हाँ जी।
और मैं तो कह रहा हूं कि सब पीओ के साथ हाथ में लेना चाहिए, अपना अपनी भूमि है।
जी। जी, बातें तो हो रही विपक्ष की तरफ से, लेकिन शुरुआत कब होगी?
महाराजा हरि सिंह ने पावर ऑफ एक्सेशन में जो दस्तखत किया था वो पूरे कश्मीर के लिए किया था।
जी, कब कब माना जाए कि विपक्ष एकजुट है?
आलोक जी, सबसे पहले तो हम ये कहना चाहेंगे, आप विपक्ष पे निशाना साधने के बजाय सत्ता पक्ष पे अगर निशाना साधते तो बड़ा अच्छा लगता।
जी, किसी पर मैंने कोई निशाना नहीं साधा, मैंने तो सिर्फ मैं, जी जी, मैंने तो दिग्विजय सिंह के सवाल को पूछा, पी चिदम्बरम के पूछा, पीडीपी के पूछा, ममता बनर्जी को लेकर के पूछा, मैंने कोई सवाल किसी पर नहीं उठाया।
नहीं, अभी आपने कहा विपक्ष साथ नहीं दे रहा है, विपक्ष शुरू दिन से साथ दे रहा है। जब जब जवानों का एक, एक मिनट सुनिए, पूरी बात, पूरी पूरी बात, पूरी बात।
जी।
जब जवान वहां हमारे शहीद हो रहे थे तो प्रधानमंत्री जी क्या कर रहे थे, ये सबको पूरे देश को पता है, शूटिंग चल रही थी।
जी। हम्म।
जब उसके बाद वो रैलियां लगातार चलती रही, और तो और शहीदों के फोटो पीछे आगे आप भाषणबाजी कर रहे हैं, यानी कि राजनीति कर रहे हैं।
जी।
और तो और येदियुरप्पा जी का बयान सुनिए,
जी।
तो शहीदों की फोटो आप भी लगाइए ना,
उनकी सीटें बढ़ रही,
जी।
किसने रोका हुआ है आप?
उनकी सीटें बढ़ रही थी कि इस स्ट्राइक के बाद उनकी सीटें बढ़ी। क्या ये वक्त सही था?
राहुल गांधी का भी तो क्या बयान था, उन्होंने कहा इतना सब कुछ हो गया, पीएम ने विपक्ष को साथ में नहीं लिया।
क्या ये वक्त सही था? सत्ता में कौन है? बिल्कुल सत्ता में कौन है?
जी। जी।
सत्ता से जवाबदेही कौन करेगा?
चलिए, लेकिन रफत जी इस तरीके से जो आप सवाल उठा रही हैं ना, रफत जी, रफत जी, इस सवाल, रफत जी मुझे, हाँ जल्दी से, हाँ दी, हाँ जी।
लेकिन अफसोस ये है, अफसोस ये है, एक मिनट आलोक जी मेरी बात पूरी नहीं हुई है। जब पूरे देश में मातम छाया हो तो कौन सा दिल दिमाग करेगा कि रैलियां हो रही हैं?
जी।
कौन सा ऐसा दिल होगा जो बिल्कुल तैयार रहेगा चुनावी रैलियां करने के लिए? और दूसरी बात, यहाँ तक कि हम अभी वो कह रहे थे कि गले लगते हैं, हाथ मिलाते हैं, बिरयानी कौन खाने गया था, कौन बिन बुलाए?
जी। रफत जी, रफत जी जरा इस सवाल का जवाब दीजिएगा।
जब एक नापाक देश है, एक ऐसा देश जो आतंकी हब है।
हाँ
नहीं नहीं।
एक आतंकी हब है।
एक सवाल का जवाब आप ही से, रफत जी से सवाल का जवाब बहुत, और रफत जी सवाल का जवाब आप ही के पास आ रहा हूँ, लेकिन मानवीय संवेदनाओं को ध्यान में रखकर दीजिएगा।
एक मिनट, अभी मैं नहीं, मेरी बात पूरी नहीं हुई। आलोक जी आलोक जी आलोक जी, मेरी एक बात।
लगातार कांग्रेस सवाल उठा रही, लेकिन कभी नहीं, नहीं सर सब अपनी अपनी राजनीति कर रहे हैं, चलिए इसमें, लेकिन मेरे एक सवाल का जवाब दीजिए रफत जी, पहले मेरे एक सवाल का कि कांग्रेस कभी ये सोचती है क्या कि जो सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल उठाए हैं, लगातार शहादत को लेकर के सवाल उठाए, कभी सेना के मनोबल पर इस चीज का क्या प्रभाव पड़ेगा?
सवाल नहीं उठा रही है, सवाल नहीं उठा रही है। कोई नहीं राजनीति कर रहा, सिर्फ़ सिर्फ़ बीजेपी राजनीति कर रही है, कोई राजनीति नहीं कर रहा है, कोई सवाल नहीं उठा। फिर बार बार कह रहे हैं कोई सवाल नहीं उठाए, कोई सवाल नहीं उठा, सिर्फ़ सेना को ही देख रहे हैं, कांग्रेस सेना को ही देख रही है, सिर्फ़ कांग्रेस सेना को ही देख रही है, उनके उनके घर को देख रही है, उनके परिवार को देख रही है, जिनकी मांग उजड़ी उसको देख रही है, क्योंकि हम इंसानियत को पहले पैगाम देते हैं, ना कि हम राजनीति कर रहे हैं।
हाँ, कभी राजनीति से अलग करके इस सवाल का जवाब दीजिए मुझे। जी जी
हमने अपनी सीडब्ल्यूसी की बैठक रद्द कर दी, हमने अपनी चुनावी रैली रद्द कर दी, क्यों नहीं रद्द हुई रैलियां? क्यों उस पर राजनीतिकरण हुआ? क्या सैनिकों के जो शहीद हुए उनका इतनी सस्ती खून हो गया है कि उस पर राजनीतिकरण होगा?
जी उस समय वो, उस समय क्या जरूरी था आपने ये नहीं देखा?
शुक्ला शुक्ला जी एक मिनट, क्या, हाँ बिल्कुल, क्या ज़रूरी था?
उस समय देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या कहा जब वो बुंदेलखंड वहां पर जाकर गए मध्य प्रदेश में, उन्होंने साफ तौर पर कहा कि अब सेना निर्धारित करेगी जगह कब युद्ध होगा, यानी कि ऐलान जंग का आगाज कर दिया गया था।
शहीदों के घर जाना ज़रूरी था, शहीदों के घर जाना जरूरी था।
वो चीज आप लोगों ने नहीं देखी हो है?
और शुक्ला जी ने भी कहा कौन ये गले मिलता, कौन गले मिलता, इनको
जय जय
देखिए, रफत जी ने, रफत जी
बखूबी पता होगा।
जी के के जी,
ने, रफत जी
पुलवामा में आईएस
चलिए ठीक है, के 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 जी आप
ने यहाँ पर देखिए
आईएसआई के ले जाके वहां इन्वेस्टिगेट
अपनी बात रखिए,
मोदी जी की सभा के
करा रहे हैं।
ठीक है।
पीछे सैनिकों के चित्र क्यों लगे थे, शहीद सैनिकों के?
भाषणबाजी हो रही थी, वोट मांगे जा रहे थे, और क्यों लगे थे?
सैनिकों के शहीद के चित्र आप भी लगाइए, कांग्रेस के सारे दफ्तरों में लगाइए, कि, किसने रोका है आपको?
पूरा राजनीति बना दिया, शहीदों के सम्मान को ठेस पहुंचाई है आप लोगों ने, शहीदों के सम्मान को ठेस पहुंचाई है, शर्म की बात है, शर्म की बात है, पूरी तरीके से शर्म की बात है।
लेकिन आप शहीद के चित्र नहीं लगाएँगे, क्योंकि कांग्रेस खड़ी किसके साथ होती है? कांग्रेस खड़ी होती है जिन आतंकवादियों को उत्तर प्रदेश हिंदुस्तान में फांसी दी गई, उन कांग्रेसियों के पक्ष में बोलने लगती है।
ये देश की आत्मा पे धब्बा है, धब्बा। आपको बिल्कुल उन, उन, उन माओ के जो है सोचिए जिनके लाल खो गए थे, उन औरतों की सोचिए जिनकी मांग उजड़ गई थी, उन
रात के 12 बजे हाई कोर्ट खुलवा को सुप्रीम कोर्ट खुलवा करके अपील दायर करती
कौन
बच्चों का सोचिए जिनके
है।
किसके साथ खड़ा है, लेकिन बात हम यहाँ पर जिन
बाप के साथ, आप सैनिकों के साथ खड़े होइए,
ये ये लोग सेना पे
शहीदों की शहादत की करें तो रंजीव जी, रंजीव जी
आप सैनिकों के
सवाल उठाते
एक
साथ खड़े होइए,
हैं, आतंकवादियों के पक्ष में बोलते हैं।
सवाल का जवाब, अगर हम मनोबल की बात करें तो वाकई में कहीं ना कहीं सैनिकों पर इस बात का इस तरीके से सर्जिकल स्ट्राइक को लेकर के जवाब मांगे जा रहे हैं, मनोबल पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता नहीं लगता सर?
शर्म आनी चाहिए।
इस चीज को शायद कोई भी राजनीतिक दल समझने की कोशिश नहीं करेगा।
देखिए अतुल जी,
किसी मैं एक दल की बात नहीं कर रहा हूं जी।
अतुल जी कांग्रेस के नेता जो कांग्रेस के राज्यसभा में नेता गुलाम नबी आजाद ने जिस समय सेना वहां पर पत्थरबाजों पर वो गन चलाती थी, उसका उन्होंने क्या कहा था कि आप एक आतंकवादी मारते हो, सौ निर्दोष को मार देते हो।
हाँ जी, मैं, मैं रंजीव, हाँ
सोच ने क्या कहा, इनके प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष रहे हैं, उन्होंने कहा कि कश्मीर को पाकिस्तान को दे देना चाहिए।
चलिए, वो भी सबने देखा कि जब इतना सेना पर हमला हुआ और कोई भी वहां पर पत्थरबाज, कोई
दिग्विजय सिंह ने क्या कहा, इनके सारे नेता
अरे आपके
पत्थरबाज नहीं आया,
ये वे लोग हैं जो
प्रधानमंत्री
पत्थरबाज वहां पर नहीं
पहली सर्जिकल
का कहा है, आपके
आया, और इससे पता लगता है कि
स्ट्राइक को पक्ष में दलाली कर रहे थे,
प्रधानमंत्री का बयान आया,
अलगाववादी किसके साथ है, वो
उस समय भी सबूत
आपके
सब, वो सब भी तस्वीर
मांग रहे थे,
पीएम का बयान
नजर आ रही है। चलिए, मैं जिस
आज भी सबूत मांग रहे हैं।
आया है, जो आप बयान करें अभी बयान आया है पीएम का आपके
मनोबल को लेकर के बात कर रहा था, मैं रंजीव जी से इस सवाल का जवाब देना चाहूंगा। रंजीव जी,
देखिए
कि हमारा कश्मीरियों से कोई वो नहीं है, अभी आपके पीएम का बयान आया।
हाँ ठीक है, ठीक है, मैं रंजीव जी को सुनेंगे जरा, वरिष्ठ पत्रकार की आवाज मत दबाइए।
आलो आलोक जी, मैं एक लाइन में इसका जवाब दूंगा।
हाँ
मुझे अपने भारतीय सेना पर इतना भरोसा है, यकीन है कि उनका मनोबल इस तरीके की राजनीतिक जुगाली से नहीं गिरने वाला है, कतई नहीं गिरने वाला है। और ये दुर्भाग्य, हम, मैं फिर उस चीज़ को दोहराऊंगा कि जो राजनीति जिस तरीके की हो रही है इस घटना को लेकर के, ये बाहर भी दर्शाती है कि हम लोग अभी भी एक अपरिपक्व राजनीतिक दौर में हैं, हमारा लोकतंत्र लगता है विकसित नहीं हुआ, इसी वजह से इस तरीके का व्यवहार होता है। और मैं इसमें बिल्कुल मुतमईन हूँ कि भारतीय सेना के मनोबल पर कहीं कोई प्रभाव नहीं है, वो बिल्कुल सौ फीसदी अगर कोई इस पूरे प्रकरण में सौ प्रतिशत अगर कोई अपना दे रहा है तो भारत की सेना दे रही है।
जी।
मुझे ये कहते हुए बुरा लग रहा है, लेकिन दुर्भाग्य की बात यह है कि हमारे जो भी राजनेता हैं, चाहे पक्ष के हो विपक्ष के हो, इसमें कहीं ना कहीं राजनीतिक लाभ हानि का नफा नुकसान देख करके बयानबाजी हो रही है। इसलिए आप बिल्कुल मुतमईन रहिए, भारतीय सेना पर के मनोबल पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है, कतई नहीं।
जी, तो ये लोकतंत्र अब विकसित माना जाए अशोक जी, या फिर राजनीतिक दलों के अपने अपने निजी स्वार्थ, निजी हित?
देखिए, लोकतंत्र हमारे देश का बहुत ही मजबूत, बहुत ही विकसित अवस्था में है और दुनिया का सबसे पुराना लोकतंत्र और सबसे बड़ा लोकतंत्र माना जाता है।
हाँ। जी।
लोकतंत्र में कोई संदेह नहीं है और जैसा अभी राजीव जी ने कहा कि भारतीय सेना में भी कोई संदेह नहीं है। भारतीय सेना मगर तब भी थी जब ताज होटल बंबई में आक्रमण हो गया और अस्सी चौरासी से अधिक लोग मारे गए वहां पे, तब भी ये सेना थी मौजूद और तब भी इसके अंदर वही वीरता थी, वही मनोबल था, मगर इच्छा शक्ति राजनीतिक नहीं थी, कार्यवाही नहीं हुई। आज सेना को पूरी तरीके से छूट मिला हुआ है कि आप चाहे कश्मीर समस्या हो और चाहे पाकिस्तान समस्या हो और चाहे चीन समस्या हो, डोकलम समस्या हो, आप खुल करके आप बिल्कुल अपने अपने जो आपका शौर्य है उसको दिखाइए।
जी। जी।
और जब सेना को छूट मिली है तो आप देखिए यही एयरफोर्स बिल्कुल कितना सटीक स्ट्राइक जाके मारा, लोग उसके सबूत मांग रहे हैं।
जी। जी। जी, चलिए, के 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 जी के के जी जिस सेना को छूट मिलने की बात की प्रधानमंत्री ने खुली छूट दे दी है, लेकिन जो बहुत सारी चीजें होती हैं कि हम और आप यहां पर बैठ करके डिसाइड नहीं कर सकते कि आखिर ये हमला अब क्यों नहीं हो रहा है भारत पाकिस्तान को लेकर के, क्योंकि सेना की बहुत सारी चीजें गुप्त रूप से सारी चीजें की जाती हैं, एक वॉर रूम होता है, वहां पर बात होती है, हम लोग यहां पर। लेकिन विपक्ष लगातार इस सवाल को उठा रहा है कि जिस सेना को खुली छूट दे दी, ये काम सरकार को बहुत पहले करना चाहिए था। जी के के जी।
किससे पूछा? देखिए, विपक्ष कोई सवाल उठा रहे सेना को जब काम करना है उनको छूट दे दी गई है, हाथ बंद नहीं है उनके, वो अपने हिसाब से अपना कार्यक्रम तय करेंगे, जगह समय सब कुछ।
हाँ। हम्म।
हमें अफसोस ये होता है कि हमारे जितने भी विरोधी दल के लोग हैं वो घुमा फिरा कर प्रश्न खड़ा जरूर कर देते हैं। अरे अभी युद्ध शांत हो जाने दीजिए, युद्ध को विजयी प्राप्त कर लेने दीजिए, चुनाव के समय जब युद्ध समाप्त हो चुका हो तब आप सवाल खड़ा करिए। लेकिन आप जब सवाल अभी जो हमारे पत्रकार बंधु कह रहे थे कि सेना बहुत का आत्मबल नहीं गिरता है, बिल्कुल सही बात है, नहीं गिरता है, लेकिन जो दुश्मन देश हैं उनके आत्मबल में बढ़ोतरी भी होती है और उनको एक सहारा मिलता है। वो अपने टीवी चैनल में पूरे विश्व को दिखाते हैं, देखिए भारत में नवजोत सिंह सिद्धू क्या बोल रहे थे, देखिए भारत के विरोधी दल के नेता क्या कह रहे हैं।
जी।
वो उस ट्वीट का भी संज्ञान लेते हैं, वो इनके द्वारा बोली हुई बातों का संज्ञान लेते हैं और उनको भारत को कमजोर करने का एक बहाना मिलता है अंतर्राष्ट्रीय मंच पर।
रफत जी, फिर विपक्ष क्यों नहीं आखिर साथ देता? सिर्फ कहता ही है बस, विपक्ष क्यों नहीं? आज मुझे लगता है इसकी पहल होनी चाहिए और रफत जी आज इस डिबेट से करेंगी। उन लोगों के साथ है कांग्रेस जो कहते हैं भारत के टुकड़े टुकड़े कर देंगे, कभी ऐसा नहीं होने देंगे, विपक्ष उनके साथ है। कहिए ये बात क्यों नहीं कह रहे हैं?
आलोक आलोक जी, किसने कहा विपक्ष साथ नहीं देता?
हाँ जी, ये तो ये तो मैंने भी नहीं कहा, लेकिन कहता जरूर है, लेकिन करता कुछ और है, लेकिन सबूत
विपक्ष लगातार साथ दे रहा है। ये तो सिर्फ़ बीजेपी बीजेपी प्रोपेगेंडा बनाए हुए है।
भारत के टुकड़े होंगे
मांग के सब कुछ सब
वो तो
हजार, वहां भी राहुल
कुछ सब
बीजेपी का
गांधी खड़े हुए पकड़े
कुछ डाक
प्रोपेगेंडा है।
गए थे।
के तीन पाक कर देता है।
बीजेपी का प्रोपेगेंडा है कि वो विपक्ष को कोसते रहे, लेकिन विपक्ष हमेशा साथ खड़ा है, क्योंकि इनके खुद सर्वदलीय बैठक में जब प्रधानमंत्री ना हो तो सर्वदलीय बैठक किस अपोजिशन चाह रहा है कि बात हो, साथ बैठे, क्योंकि हम एकजुट थे।
हाँ जी जी
लेकिन जब हमारे प्रधानमंत्री को टाइम ही नहीं है चुनावी रैलियों से निकलने का, तो फिर विपक्ष क्या साथ तो दे रहा है, लेकिन वो अपना इक्कीस दलों की बैठक भी हुई इस मुद्दे पर। लेकिन कहाँ तक के प्रधानमंत्री आए, आपने आपको भी पता होगा, क्योंकि आप लोग लगातार इस पर बने हुए हैं इस घटना पर। चौदह फरवरी से लगातार देख लीजिए। और अभी हमारे जो एक पायलट वहाँ उनकी कस्टडी कस्टडी में थे पाकिस्तान में, हम उनको भूल नहीं सकते। एक दो पायलट हमारे जो है शहीद भी हुए हैं।
जी
तो चवालीस मौतें और इतने सारी जो मौतें लगातार हो रही हैं, हमने बार बार हम कह रहे हैं पाकिस्तान आतंकी हब बन चुका है, तो उससे कड़ी कार्रवाई होना चाहिए।
हम्म
क्यों नहीं कार्रवाई हो रही है लगातार? हम तो कह रहे हैं आतंकियों के सर लाए जाएं, एक के बदले दस सर कहने वाले आज सर लाए आतंकियों के, बिल्कुल हम साथ हैं।
जी चलिए, कांग्रेस तो तभी भी नहीं मानेगी जब सेना के तीनों अध्यक्ष आए, जब एफ सिक्सटीन विमान को लेकर के जब उन्होंने साक्ष्य भी प्रस्तुत किए, शायद कांग्रेस को अब और क्या जवाब चाहिए मुझे समझ में नहीं आता है।
देखिए अतुल जी, कांग्रेस,
चलिए हाँ, ए, एक फाइनल कमेंट के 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 जी आपका जल्दी से चाहूंगा।
देखिए कांग्रेस का ये हिसाब है कि कहती है मैं सरकार के साथ खड़ी हूं, मैं सेना के साथ खड़ा हूं, कांग्रेस कहती है।
हाँ जी।
लेकिन हमारे एक गांव में एक सज्जन थे, वो एक सज्जन वो क्या कहते थे कि एक लड़के की शादी तय हो रही थी गांव में, तो वो जरा उसके परिवार से घृणा करते थे, नाराज रहते थे।
जी हम्म
तो उन्होंने पूछा भाई लड़का कैसा है? तो उनका लड़का तो बहुत अच्छा है, लेकिन प्याज खाता है। कहीं लेकिन प्याज खाता है? कहीं हाँ, लेकिन रोज थोड़ी खाता है, जब शराब वराब पीता है तब खा लेता है पकौड़ी बना के।
जी चलिए, ये तो वही शोले वाला डायलॉग हो गया कि कभी-कभी ये भी कर लेता है, कभी-कभी वो भी कर लेता है।
तो मैं ये लोग हमेशा लेकिन किंतु परंतु लगा करके समर्थन दे रहे हैं।
रंजीव जी, आज की इस डिबेट का फाइनल फाइनल कमेंट, कुल मिलाकर के जब अमेठी में जो चीज तस्वीर जो नजर आई, देश के प्रधानमंत्री पहुंचे, निर्मला सीतारमण पहुंची, योगी आदित्यनाथ पहुंचे, ऐसे में अब कांग्रेस के सामने एक अपने गढ़ को बचाना बड़ी चुनौती है सर।
निश्चित रूप से कांग्रेस का गढ़ ही नहीं, कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष की संसदीय सीट है वो, और उसके तो बहुत प्रतीकात्मक मायने हैं कांग्रेस के लिए।
जी।
और मुझे लगता है कि इस चीज़ को कांग्रेस भी समझ रही है कि 2014 में प्रधानमंत्री बनने के बाद पहली बार अमेठी आए प्रधानमंत्री और ऐन चुनाव के पहले आए हैं। उन्होंने कई सारी विकास की परियोजनाओं का शिलान्यास किया।
जी।
स्मृति ईरानी मंच पर थी जो संभावित प्रत्याशी वहां की। तो इस बहुत स्पष्ट है कि भारतीय जनता पार्टी बहुत रणनीति बना करके राहुल गांधी को उनके गढ़ में घेरना चाहती है। तो कांग्रेस के लिए तो ये फिक्र की बात है ही, और मुझे लगता है कांग्रेस भी कोई रणनीति बना रही होगी। कुल मिलाकर अमेठी की लड़ाई बहुत रोचक होने वाली है।
चलिए, कांग्रेस क्या रणनीति बना रही इस पर भी हम किसी दिन आराम से एक डिबेट रखेंगे, उस पर बात करेंगे। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया के के शुक्ला जी आपका, अशोक जी आपका भी और रफत फातिमा जी आपका भी, रंजीव जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। बहरहाल चुनाव करीब है, आरोप प्रत्यारोप का दौर अभी और तेज होगा, लेकिन बीजेपी की कोशिश है कि कांग्रेस को उसके किले में घुसकर मात दी जाए। बड़ी बहस में इतना ही, बने रहिए LIVE TODAY के साथ। लेटेस्ट अपडेट खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। नमस्कार।
राइफलों की सीरीज का सबसे नवीन हथियार ये हमारे अमेठी में बनाया जाएगा। ये मोदी है, अब मेड इन अमेठी।